फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आटे से स्प्रिंग रोल, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी भी है, क्योंकि यहाँ पे आटा का इस्तेमाल हम किए हैं। और एक देखिए, एक बंधा गोभी ली है बड़ा वाला, शिमला मिर्च बड़ा है, गाजर तीन टमा तीन है, प्याज एक टमाटर, एक चटनी का है, दस मिर्च है, एक टमाटर है। इसमें गर्म पानी डाल दे रहे हैं ताकि चटनी सॉफ्ट हो जाए, अच्छा से पिसा जाए मिक्सी में। इसे उबालना नहीं है, कुछ देर इसे रहने दीजिए, अपने आप सॉफ्ट हो जाएगा। चलिए हम कढ़ाई गर्म करते हैं, अब तेल लेते हैं। सभी सब्जियाँ को काट दिए अच्छा तरह से। इसमें लहसुन और अदरक दे देते हैं कट करके। आप दरा दरा भी कूट सकते हैं। चार बड़े चम्मच तेल था। मिर्ची स्पाइसी होनी चाहिए, इसलिए मिर्चा लिए हैं। ज़्यादा मिर्ची डालिएगा, स्पाइसी बनेगा। स्प्रिंग रोल स्पाइसी होता तभी अच्छा लगता है। प्याज कट करके रख दिए, वो डाल दे रहे हैं। तीखा कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। धीमा धीमा आँच में भूनते जाएँ, ज़्यादा आँच को तो बिल्कुल तेज़ ना करें। नमक दे देते हैं ताकि सारा प्याज जल्दी से गल जाए। इसे बंदा गोभी जो पतला पतला कट करके रखे हैं वो डाल दीजिएगा। सारी सब्ज़ी को अच्छा से भूनिए। कोई सब्ज़ी आपको जो पसंद है आप स्प्रिंग रोल में डाल सकते हैं। हेल्दी भी हो जाएगा और स्वादिष्ट भी हो जाएगा। ऊपर नीचे नीचे ऊपर करते करते भूनते जाए। इसमें गाजर था वो कद्दूकस कर दिए हैं ताकि अच्छा से गल जाए। उलट पुलट कर चलाते जाइए। चलिए अब टोमेटो सॉस दो चम्मच बड़े चम्मच से देंगे। चिली सॉस एक ही चम्मच देना है और सोया सॉस छोटा चम्मच से आधा चम्मच से भी कम देना है। एकदम छोटी चम्मच रहेगा तो एक चम्मच दे दीजिएगा। सोया सॉस से सिर्फ कलर आता है और टोमेटो सॉस से स्वाद आता है और चिली सॉस भी टेस्टी होता है, इसलिए डालना चाहिए। चलिए हम यहाँ पर देते हैं काला नमक और थोड़ा सा फूड कलर डाल रहे हैं। कलर चेंज हो जाएगा, खूबसूरत लगेगा देखने में हल्का सा। हम थोड़ा सा दीजिए, आप चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं। फूड कलर कोई नुकसान नहीं करता है, चाहे तो दें या ना दें। अब हम लोग चाउमीन यहाँ पे एक ठो डाल रहे हैं। बस अच्छा से उबाल के रख दिए थे, ठंडा कर दिए थे। चाउमीन को बिल्कुल भी नहीं गलाइएगा, खड़ा खड़ा रहने दीजिएगा। और सब्जी को भी नहीं गलाना है, खड़ा खड़ा रहने दीजिएगा। अच्छा से इसे सिर्फ भूनना है। दस से पंद्रह मिनट तक अच्छा से भूनिएगा। सब सब्जी अच्छा से भुनना आ जाएगा, स्वाद आ जाएगा। थोड़ा सा आप खा के टेस्ट भी कर सकते हैं। अब हम इसमें गोलकी कुटा हुआ दे दे रहे हैं, दरदरा कूट के रख दिए हैं। बीस दाना गोलकी डाल रहे हैं।
अच्छा से उसे चला देंगे। मसाला अच्छा से दीजिएगा तभी फ्लेवर अच्छा से आएगा। चलिए हम लोग का हो गया है लाल मिर्ची टमाटर सॉफ्ट। अभी से चटनी बनाते हैं। मिक्सी में डाल दे रहे हैं। आप जितना तीखा ज़्यादा कम कर सकते हैं। लहसुन है बीस दाना, वो डाल दे रहे हैं। नमक डाल दे रहे हैं। उसी का पानी है, मिर्ची का टमाटर का पीस दे रहे हैं अच्छा तरह से। इस तरह से पीस लिए हैं। देखिए अच्छा से पिसा गया है। अब दो कटोरी हम आटा लेंगे। यहाँ से आटा से हम स्प्रिंग रोल बना रहे हैं। नमक देंगे स्वाद अनुसार। थोड़ा सा घी डाल रहे हैं यहाँ पर एक चम्मच। मीडियम चम्मच है, ना छोटा ना ज़्यादा बड़ा। मिला लेंगे अच्छा तरह से। नमक इसमें कम थोड़ा दीजिएगा क्योंकि हम लोग को सब्ज़ी में ऑलरेडी नमक डाला हुआ है। अच्छा से मिलाने के बाद यहाँ पे हम दूध से सानेंगे, जिससे आपका स्प्रिंग रोल बहुत सॉफ्ट बनेगा और बहुत टेस्टी भी बनेगा। अच्छा से मोड़ने में आपको मदद मिलेगा। आप कहीं जा सकते हैं तो आप इसे लेके जा सकते हैं, इतना अच्छा बनेगा। आटा से ख़राब नहीं होता इसका टेस्ट, बहुत ही अच्छा बनता है। टूर पे भी अगर जाना रहता है तो आटा से ही, आटा को आप दूध से सानिएगा तो आप लंबे समय तक रोटी आप इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रेन पे। कभी भी कहीं भी बाहर जाना हो तो तो तीन दिन तक आपका रोटी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, सॉफ्ट रहता है, बहुत स्वादिष्ट रहेगा। इसलिए यहाँ पर आटा का प्रयोग कर रहे हैं। सारा दूध डाल दिए हैं, एक छोटी गिलास से लगा है। इसे पूरे परिवार के लिए स्प्रिंग रोल बनाए हम यहाँ पे बीस स्प्रिंग रोल बनाए हैं, लेकिन बच्चे लोग तो छानते छानते खा जाते इसलिए पूरा नहीं दिखा पाए क्योंकि ठंडा होने लगता है। कुछ देर हम ढक के छोड़ दिए थे आटा को पाँच मिनट, और जितना छोटा लोई हो सके उतना छोटा लोई बनाए। इस तरह से बनाइए अगर आपके पास। चलिए इसमें आटा लगाते हैं, इसको बेलना शुरू करते हैं। आप चाहे तो मैदा का भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे आटा का बना रहे हैं। मैदा से बहुत ज़्यादा तो ही पेट ख़राब होता है, कितना मैदा खाएँगे, इसलिए हल्का हम लोग आटा का यूज़ कर रहे हैं। आपको इच्छा है तो मैदा का बना सकते हैं। जितना पतला हो सके बेलें, परथन लगाते जाएँ, बेलते जाएँ, परथन लगाते जाएँ, बेलते जाएँ। मैदा खाने के शौकीन है तो आप मैदा से ज़रूर बनाइए, लेकिन इस तरह से एक बार आटा का बना के देखिए, आपको उतना ही टेस्टी लगेगा, उतना ही कुरकुर लगेगा। पहले हम लोग बनाते हैं, फिर खाते हैं, तभी आपको राय देते हैं कि आप बनाइए। आपके बच्चे के हेल्थ के लिए, आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस तरह से ज़रूर जितना बड़ा हो सके इसमें बेलना है, बेल दीजिए आप। इस तरह से आटा का भी और मैदा का भी आप बेल के बना सकते हैं, कोई भी तावा पे बना सकते हैं। इस तरह से हम मैदा का ही बेल सकते थे, लेकिन हम नहीं बेले क्योंकि हम लोग को आटा का ही खाना पसंद है, तो हम कम से कम यूज करते हैं मैदा। देखिए एकदम पतला बेल के दिखा रहे हैं आपको।
एक बार इस तरह से बनाएँगे ना तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा। और बच्चे लोग अगर एक बार इसका स्वाद चख लिए ना तो हमेशा कहेंगे, मम्मी बनाइए, आंटी बनाइए, जो भी घर में फैमिली है, हमेशा कोशिश करेंगे बनाने का कि आप बनाओ, एक बार इस तरह से बनाओ। इस तरह से पतला पतला बेलते जाइए। सब बेला जाएगा तो इसमें आधा आधा चम्मच ऊपर से हम लोग तेल डालेंगे क्योंकि एक पर एक लेयर हम लोग देते जाएँगे बेला हुआ रोटी का। इस तरह से हल्का हल्का फैला फैला के रोटी देते जाइए। इसको दबाना नहीं है बिल्कुल, सिर्फ इस तरह से एक एक परत देते जाना है। चार यहाँ पे रोटी बेले हैं, परत पर परत, तो इस पर हम रखते जाएँगे। और जैसे ही हम लोग का तवा धिक जाएगा उस पर सिर्फ डाल देना है। एक मिनट भी नहीं होगा आपका पूरा लेयर खुल जाएगा। सिर्फ तवा पहले गर्म कर दीजिएगा, गर्म करके एकदम धीमा कर दीजिएगा, बंद भी कर दीजिएगा तो भी आपका लेयर खुल जाएगा अच्छा तरह से और बेहद सॉफ्ट बनेगा, बहुत ही अच्छा। लेकिन हर परत में आप तेल लगाते जाइएगा। यहाँ पर परथन यूज नहीं करने हैं हम और ना इसको दबा रहे हैं। देखिए तवा गर्म हो चुका है, हल्का सा दबा दिए हैं। अब इसको पलट देंगे तुरंत। कलर एकदम चेंज हो गया, बस यही कलर हम लोग को चाहिए बस। फिर से एक बार पलट देंगे। अब हम लोग का बन के रेडी हो चुका है। एक मिनट होते ही लेयर भी खुल रहा है। देखिए लेयर खुलते जा रहा है, अलग अलग हटा के हम लोग रखते जा रहे हैं इस तरह से। एकदम आसानी से खुल चुका है। इसमें जो हम लोग सब्जी कट करके रखे, भून के रखे, वो डालते जा रहे हैं। डेढ़ डेढ़ चम्मच डाल दीजिएगा। और मैदा का घोल पहले से एकदम गाढ़ा तैयार कर रखे हैं। अगल बगल में आपको लगाइएगा तब इसका लेयर बिल्कुल नहीं खुलेगा। इस तरह से लगाते जाइए। ज़्यादा बनाइएगा क्योंकि हम लोग का बीस को स्प्रिंग रोल था, इसलिए बहुत सारा बनाना पड़ा। फिर घट गया तो फिर से हम लोग घोल घोले हैं। इस तरह से जैसे हम लोग घोल लगा रहे उसी तरह से लगाइएगा। और जिधर का मोड़ते हैं उधर का ही हिस्सा आपको नीचे तरफ दबा के रखना है ताकि आपका रोल बिल्कुल ना खुले। ध्यान से देखते जाइएगा।
कढ़ाई में जब भी डालिएगा तो तेल को गर्म कर दीजिएगा अच्छा तरह से और मोड़ा हुआ हिस्सा को नीचे रख दीजिएगा ताकि इसका रोल बिल्कुल न खुले। और पहले आँच को तेज़ रखिएगा, एकदम बिल्कुल धीमा कर दीजिएगा। एक मिनट और डेढ़ मिनट के अंदर आपका गोल्डन होने तक देखिएगा कलर जैसे ही चेंज हो गया, खूबसूरत कलर आ गया है, उस तरह से तुरंत निकाल लीजिएगा। एकदम आँच को धीमा कर दीजिएगा। पहले आँच हमेशा तेज़ रखिएगा, उसके बाद एकदम एकदम धीमा कर दीजिएगा। कलर चेंज हो रहने, होने लगा है, एक दो बार पलट दीजिएगा, उलट पुलट के पकाइएगा, उसको अच्छा तरह से निकाल दीजिएगा। चलिए, बहुत खूबसूरत कलर आया है। अब इसको कट करके आपको दिखाते हैं। आप चाकू से भी कट कर सकते हैं। बीस स्प्रिंग रोल है यहाँ पे बनाए हैं, लेकिन बनते बनते बच्चे लोग खा गए। जो बचा आपको दिखा रहे हैं सर्व करके, बेहद ही टेस्टी बना, इसीलिए तो बचा नहीं। चलिए आपको सर्व करके दिखा रहे हैं यहाँ पे। पाँच स्प्रिंग रोल है, चटनी के साथ खाने, चटनी टेस्टी है, इस तरह से बनाइए खाइए।